हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे cze versus est के बीच में जो ई सी सी T10 का छठा प्लेऑफ्स का मैच खेला जाएगा, ठीक है। इसको कवर करेंगे, वीडियो कंप्लीट देखिएगा। फिर से बता दूं, cze versus est के बीच में ये ई सी सी T10 का छठा प्लेऑफ का मैच खेला जाएगा, यानी कि मैच नंबर छः खेला जाएगा। डिटेल में कवर करेंगे दोस्तों, वीडियो कंप्लीट देखना। कल के ई सी सी T10 match की बात करें जो कि हमने कवर किया था भाई, उसमें अपनी टीम ने किस लेवल की परफॉर्मेंस करी थी वो आपने देख लिया होगा, ठीक है। इवन उसका जो स्क्रीनशॉट है भाई वो हमारे Telegram Channel पर भी आपको मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से भी चेक कर सकते हो। बट मैं आपको एक चीज़ बोलूँगा, जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको वीडियो में दूंगा भाई सिर्फ उसके बेस पे टीम बनाओ, कभी भी कॉपी पेस्ट मत करो। अपने अकॉर्डिंग क्या चीज़ें बेस्ट हो सकती है, कौन से ग्यारह प्लेयर्स को रख सकते हो, कहाँ पे आप लोग रिस्क उठा सकते हो, मतलब कौन से हाई सिलेक्शन प्लेयर ड्रॉप कर सकते हो और कौन से लो सिलेक्शन प्लेयर्स को टीम में बैक कर सकते हो, ये चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सारी चीज़ें कवर कर दूंगा, बस वीडियो कंप्लीट देखिएगा, कोई इन्फॉर्मेशन आपको मिस नहीं करनी। पूरा वीडियो देखने के बाद आपको किसी भी प्लेयर के बारे में एक परसेंट भी कंफ्यूजन नहीं बचेगा और आप लोग खुद का एक बढ़िया टीम सिलेक्शन कर पाओगे। वीडियो एनालिसिस के बेस पर टीम बनाओगे, डेफिनेटली बोल रहा हूँ भाई अच्छा टीम सिलेक्शन करके जाओगे आप लोग, ठीक है। सो वीडियो पूरा देखिएगा, कोई इन्फॉर्मेशन आपको मिस नहीं करनी। फिर से बता दूं, cze versus est के बीच ये मैच खेला जाएगा जो कि प्लेऑफ्स का मैच नंबर छह रहेगा ई सी सी T10 का। तो वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले दोस्तों आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है भाई, सबसे पहले चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ऑन कर लीजिएगा। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोज आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आई तो यार वीडियो को लाइक जरूर से करिएगा, लाइक में बहुत कंजूसी करते हो भाई, मत किया करो, दबा के वीडियो को लाइक करो, दबा के वीडियो को शेयर करो आपके जो भी भाई बंधु फैंटेसी खेलते हैं, क्योंकि आप लोगों के एक लाइक जो होता है ना वो मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है, ठीक है। और लाइक सिर्फ मोटिवेशन के लिए होता है भाई, लाइक के कोई पैसे नहीं मिलते, तो दबा के लाइक करिएगा। टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े भाई बहुत कुछ मिस कर रहे हो, Telegram Channel आपको जरूर ज्वाइन करना है। इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइए दोस्तों, सबसे ऊपर आपको टॉप में एक पिंड कमेंट मिलेगा, वहाँ पे लिंक है, उसके ऊपर क्लिक करना और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। जुड़ने का बेनिफिट ये मिलेगा, टॉस के बाद कोई भी अपडेट्स होती है, फाइनल टीम में कोई भी चेंज करते लास्ट मोमेंट में, आपको सारी अपडेट हमारे Telegram Channel पर आफ्टर टॉस जरूर से दी जाएगी। तो कमेंट सेक्शन में लिंक है दोस्तों, सिंपली जाइए और सबसे पहले आप लोग हमारे Telegram Channel के साथ में ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। अब यहाँ से मैच की बात करते हैं भाई, cze versus est के बीच में खेला जाएगा, ठीक है। पिच के बारे में कोई डिस्कशन नहीं करूंगा क्योंकि आपको पता है कि मैं T10 मैचेस में कभी भी पिच के बारे में डिस्कशन नहीं करता। उसके सबसे बड़ा रीजन ये है कि भाई देखो पिच का कोई रोल एक्चुअल में है ही नहीं, ठीक है। दुनिया आपको बताएगी पिच के बारे में इतने मैच खेले गए, इतने फर्स्ट बैटिंग ने वोन करे, इतने सेकंड बैटिंग ने वोन करे, भाई उस चीज़ की कोई वैल्यू नहीं है। मैं आपको जेन्युइन चीज़ बता रहा हूँ, ठीक है। देखो बताने को pitch report मेरे पास में भी, मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैं आराम से दो तीन मिनट लगा के आपको pitch report बता सकता हूँ, लेकिन जिस चीज़ की भाई कोई वैल्यू ही नहीं है इस मैच में, उसके बारे में आपके दो चार मिनट खराब करके क्या बेनिफिट मिलेगा। तो जो जेन्युइन चीज़ें मैं आपके साथ में वही शेयर करता हूँ। जहाँ pitch report की वैल्यू होती है भाई बड़े मैचेस में, वहाँ मैं आपको pitch report भी देता हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ जिस चीज़ की वैल्यू रहेगी आपको खुद से प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो यहाँ पे पिच की वैल्यू नहीं है क्योंकि दस ओवर का मैच है, जो भी प्लेयर आएगा हार्ड हिटिंग करेगा, या तो रन आएंगे भाई या फिर विकेट चले जाएंगे, एक ही चीज़ आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो उसके ऊपर चर्चा ना करके सीधा हम लोग टीम सेक्शन पे चलते भाई। विकेट कीपिंग सेक्शन में पहली ऑप्शन खरी की रहेगी, दूसरी एस हुक, तीसरी ग्रोवर की रहेगी। देखो सेफ ऑप्शन में खारी आपके पास में बेस्ट विकल्प है, ठीक है। हुक या फिर ग्रोवर की साइड आप लोग तभी जाना जब आप लोग खारी को ड्रॉप करके रिस्क उठा पाओ, लेकिन वहां पे भी क्या करोगे, ऐसे हुक को एज ए ट्रम्प प्लेयर अपनी टीम में बैक कर सकते हो। लेकिन ग्रोवर की अगर मैं बात करूँ ना, तो ग्रोवर मेरे हिसाब से आपके लिए थोड़ा सा रिस्की चॉइस हो सकते हैं। हालांकि ये थर्ड डाउन पे बल्लेबाजी जरूर करेंगे, बट उस लेवल की परफॉर्मेंस नहीं है। तो सबसे पहले फोकस जो आपको होना चाहिए वो खारी के ऊपर होना चाहिए, क्योंकि ओपनिंग बल्लेबाजी आपको करके देंगे। दूसरी चीज़ बता दूं, नौ मैच में एक सौ इक्यासी रन है, अड़तालीस रन की इनकी सबसे बड़ी पारी रही है, ठीक है। और अच्छे प्लेयर है, ओपनिंग बल्लेबाजी करेंगे दस ओवर के मैच में तो इंपॉर्टेंस रहेगी, ध्यान रखिएगा। उसके बाद में हुक के साथ में एज ए ट्रंप जा सकते हो। वन डाउन बल्लेबाजी दोस्तों नौ मैच में टोटल सत्तानवे रन है और अगर इनकी बात करें 46 रन की इनकी सबसे बड़ी पारी रही है। तो डिफरेंशियली जाओ, हुक के साथ में जाओ। ग्रोवर की बात करूँ, थर्ड डाउन बल्लेबाजी नौ मैच केवल इकहत्तर रन से तेईस रन की सबसे बड़ी पारी थी, ठीक है। तो सेफ ऑप्शन अभी आपके पास में खारी की ही रहेगी। इवन चाहो तो ट्रंप में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी रख के चल सकते हो। उसके बाद में बैटिंग सेक्शन में आएंगे दोस्तों, अमजद तो भाई खतरनाक फॉर्म में आपको दिखेंगे। एस चौहान के बारे में कल क्लियर कर दिया था कि एस चौहान अगर खेलेगा भाई सीधा सीधा आपकी टीम में आएगा, ड्रॉप करने का रिस्क मत उठाइएगा, ठीक है, क्योंकि जो प्लेयर इंपॉर्टेंट है सबके बारे में आपको जेन्युइन इन्फॉर्मेशन देता हूं। उसके बाद में तोमर एक इंपॉर्टेंट चॉइस रहेंगे। पहले इन्हीं तीन प्लेयर के बारे में डिस्कशन करते हैं। अमजद की बात करें, लास्ट मैच टीम ने ओपनिंग करवाई, नौ मैच में अब तक टोटल दो सौ चौरासी रन कर चुके हैं, एक मैच में एक सौ ग्यारह रन की सबसे बड़ी पारी इनके बल्ले से आई थी, ठीक है। इंपॉर्टेंट चॉइस और तगड़े हार्ड हिटर प्लेयर है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की चॉइस पर रख के चल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हो सकता है इस मैच में टीम बैटिंग ऑर्डर चेंज भी कर दे, क्योंकि टी टेन वालों का कोई भरोसा नहीं है भाई, लगभग इनके हर मैच में बैटिंग ऑर्डर जो है वो चेंज होते रहते हैं, तो ये थोड़ा ध्यान रखिए। बाकी बैटिंग ऑर्डर चेंज भी होगा ना तो भी ये सेकंड से थर्ड डाउन से ज़्यादा नीचे बल्लेबाजी तो नहीं करेंगे, तो आपके लिए सेफ ऑप्शन है, कोई दिक्कत नहीं है। चौहान की बात करें, सेकंड डाउन बल्लेबाजी, सात मैच एक सौ अट्ठानवे रन है, सतहत्तर रन की सबसे बड़ी पारी है, तीन विकेट इनके नाम है। एक ऐसा बैटिंग सेक्शन का प्लेयर भाई जो आपको बल्लेबाजी के साथ में गेंदबाजी भी डाल के दे सकता है, इंपॉर्टेंट चॉइस है और इनको आप लोग as a trump captaincy vice captaincy के चॉइस पे रखोगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। देखो अमजद सेफ ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की, लेकिन एस चौहान जो है वो ट्रंप ऑप्शन होंगे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का, ठीक है। उसके बाद में तोमर की बात करते हैं भाई, तोमर जो कि सीजेडी की टीम से साइड से आपको दिखेंगे, वन डाउन बल्लेबाजी, नौ मैच एक सौ छियानवे रन से अड़तालीस रन की सबसे बड़ी पारी है। प्लस पॉइंट ये है कि भाई ओपनिंग के सॉरी वन डाउन बल्लेबाजी करेंगे और दस ओवर का मैच है, ठीक है, वो बैकअप कहीं ना कहीं अपने पास में आ सकता है, क्योंकि ऊपर वाले प्लेयर की वैल्यू थोड़ा सा ज़्यादा रहेगी और हालांकि जो फॉर्म रही है वो भी ठीक ठाक दिखाई अगर दस ओवर के मैच के हिसाब से देख के चला जाएगा। उसके बाद में दावीजी की अगर बात करें, थोड़ा सा नीचे बल्लेबाजी फोर्थ डाउन के आसपास और नौ मैच में केवल अट्ठावन रन है, फिलहाल उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, प्रजापति छोड़ दो, कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। तो अमजद चौहान और तोमर तीन आपके लिए बेस्ट विकल्प होंगी, जहां पे सेफ कैप्टनसी में अमजद जाएंगे, यूनिक में आपके पास में चले जाएंगे एस चौहान, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में भाई यहाँ से विक्रम सकेरा को नहीं छोड़ सकते, बहुत ही गजब की परफॉर्मेंस है। ओपनिंग बल्लेबाजी के साथ साथ देखोगे ना नौ मैच में तीन सौ नवासी रन और ये बहुत बड़ी चीज़ है जो इनकी फॉर्म दिखा रही है। खतरनाक फॉर्म में सत्तर रन की सबसे बड़ी पारी खेल चुके एक मैच में, आठ विकेट इनके नाम है, ठीक है। बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों में अच्छा कॉन्ट्रीब्यूट, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बिल्कुल सेफ ऑप्शन भाई, बिल्कुल रिस्क नहीं उठाना। यहाँ से आप लोग विक्रमा सेकारा के साथ as a captain vice captain जा सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। उसके बाद में सेम केस बनेगा एस गूच के साथ में, ये भी ओपनिंग बल्लेबाजी करेंगे, नौ मैच में तीन सौ निन्यानवे रन है, एक सौ छह रन की सबसे बड़ी पारी इन्होंने खेली थी, साथ साथ दो विकेट इनके नाम है। गेंदबाजी में विक्रम सकेरा से थोड़ा सा नीचे की परफॉर्मेंस है, बाकी इंपॉर्टेंट चॉइस है भाई साहब, और दोनों ही प्लेयर इस मैच में हाई सिलेक्शन में जाएंगे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के। मतलब अगर आप लोग टोटली सेफ खेलने वाले बंदे हो देन आप लोग यहाँ से दोनों ही प्लेयर को अपनी टीम एज ए कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन की चॉइस पर रह सकते हो, ठीक है। उसके बाद में बुयान की बात करें, देखो बुयान की जो फॉर्म रही है वो भी काफ़ी बढ़िया है। सेकंड डाउन बल्लेबाजी करते हुए बुयान ने नौ मैच में एक सौ अड़सठ रन कर रखे हैं, ठीक है। सैंतीस रन की सबसे बड़ी पारी, प्लस इनके नाम नौ विकेट भी आपको दिखेंगे। मतलब बुयान एक ऐसा प्लेयर है जो परफॉर्मेंस अच्छी दे सकता है, प्लस ऊपर बैटिंग करने भी आएगा, गेंदबाजी प्रॉपर देगा। दूसरी चीज़ ट्रंप में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ध्यान में रखो, अगर मान लीजिए बाई चांस है विक्रम सकेरा या फिर गूच में से कोई भी प्लेयर फ्लॉप जाता है, अगर उससे ज़्यादा पॉइंट करके दे दिए भुयान ने, तो भाई भुयान ही आपके लिए गेम चेंजर पिक बन के जा सकते हैं, ध्यान रखिए। मतलब भुयान आपके लिए इस मैच के ट्रंप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की चॉइस में जाएगा, यानी कि इन दोनों प्लेयर में से कोई भी एक कैप्टन, उसके साथ में वाइस कैप्टनसी भुयान के साथ में जाके आप लोग थोड़ा सा यूनिक चीज़ ट्राई कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। जो चीज़ है वो मैंने आपको समझा दी किस प्रकार चेंज कर सकते हो, ठीक है। बी मसूद की बात करें दोस्तों, ठीक ठाक फॉर्म रही है अब तक, थर्ड डाउन बल्लेबाजी नौ मैच में छियासठ रन से तेरह रन के सबसे बड़ी पारी, छह विकेट इनके नाम है। देखो प्रॉपर दो ओवर करने वाला गेंदबाज आपको मिल जाएगा, वो इनका सबसे बड़ा बैकअप हो सकता है। दूसरा बल्लेबाजी ठीक ठाक पोजीशन पे है थर्ड डाउन के आसपास, तो बल्लेबाजी में भी थोड़ा बहुत एक्सपेक्टेशंस तो आप लोग करके चल सकते हो। बी मसूद सेफ ऑप्शन में आ जाएंगे। कोपे की बात करें, गेंदबाजी से इंपॉर्टेंट रहेगा भाई, नौ मैच में सात विकेट है, रेगुलर दो ओवर करने वाला गेंदबाज है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। और बयालीस परसेंट सिलेक्शन है, मतलब एक ट्रम्प कार्ड ऑप्शन अभी भी आप लोग इनकी साइड देख सकते हो। बरू की बात करें भाई, उतना कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ दीजिए। चार प्लेयर आपके लिए टोटल सेफ रहेंगे ऑलराउंडर सेक्शन के अंदर। यहाँ से आपके पास में कोपे यूनिक जाएंगे, ये मैं आपको ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूँ। बॉलिंग सेक्शन में आएंगे, सबसे पहले बात करते हैं भाई यहाँ से देखो घी वाला, जो कि इंपॉर्टेंट रहेंगे EST की टीम की साइड से, क्योंकि दो ओवर कंप्लीट मिलेंगे, नौ मैच में आठ विकेट इनके नाम है। उसके बाद में त्यागी की बात करें तो त्यागी की जो फॉर्म रही है वो एक एवरेज फॉर्म है, सात मैच में चार विकेट है, बट इनके साथ में दिक्कत ये है कि भाई किसी भी मैच में इनके ओवर कट हो सकते हैं, बस वो ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद में विशालाप्पू ने अच्छी फॉर्म दिखाई है, आठ मैच में नौ विकेट और ये रेगुलर दो ओवर करने वाले गेंदबाज आपको मिलेंगे। उसके बाद में बात करें रोबसन की, रोबसन भी प्रॉपर आपको दो ओवर देंगे, फोर्थ डाउन बल्लेबाजी देंगे, सात मैच में अड़सठ रन से चवालीस रन की सबसे बड़ी पारी आई थी और छः विकेट इनके नाम है, मतलब ऊपर बल्लेबाजी के साथ में आपको गेंदबाजी तो डेफिनेटली डाल के देने वाले। उसके बाद में थोड़ा सा और नहीं चाहेंगे, मार्गेसे को फिलहाल छोड़ दो, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मगारे की बात करें, सात मैच तीन विकेट है, रेगुलर गेंदबाज नहीं है, गेंदबाजी कट हो सकती है। उसके बाद में पोल सेवियो की बात करें, सात मैच केवल एक विकेट है, उतना अच्छा फॉर्म नहीं है। आलम की बात करें तो आलम एक डिफरेंशियल चॉइस में जा सकते हैं, क्योंकि आलम के नाम नौ मैच में पाँच विकेट और ये रेगुलर दो ओवर डाल के दे सकते हैं। तो यहाँ से आप लोग इनको एज ए ट्रम्प ऑप्शन अपनी टीम में देख के चल सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ से बैक करके चला हूँ, या तो आप लोग रोबसन के साथ में चले जाओ, या आपके पास में देखो कॉपी की ऑप्शन है, कॉपी भी आपके पास में सेफ विकल्प है, उधर से आपके पास में भाई रोबसन भी आपके लिए सेफ विकल्प है। तो दोनों में से जिसको भी ट्राई करना चाहो चॉइस आपके, अगर आपको थोड़ा बैटिंग प्रेफर करके चलना है तो फिर आप लोग रोबसन के साथ में जा सकते हो। नॉर्मली अगर आपको चाहिए तो फिर आप लोग कोपे के साथ में डिफरेंशियल जा सकते हो, ठीक है। अभी मेरी जो ग्यारह प्लेयर की टीम है दोस्तों वो बन के क्रिएट हो चुकी है, जो कि मैं एक बार आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी फिर से बता रहा हूँ, टोटल सेफ जाना है भाई आपके पास में विक्रम सकेर और गूच।
दो सबसे बेस्ट विकल्प है, मतलब हाई सिलेक्शन में यही दो प्लेयर जाएंगे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी। इनके अलावा थोड़ा सा यूनिक जाना है, आपके पास में भुयान बढ़िया विकल्प है, आपके पास में अमजद एक बढ़िया विकल्प है। ये दो प्लेयर को पहले प्रेफरेंस में रखना अगर आप लोग कुछ अलग ट्राई करना चाहो, मतलब कुछ ट्रंप में लेके चलना चाहो, ठीक है। इनके अलावा अगर थोड़ा सा और रिस्क उठाना है तो फिर आप लोग जा सकते हो चौहान के साथ में, मसूद के साथ में। ये आपके लिए फिर थोड़ा सा और ज़्यादा रिस्की पिक चली जाएंगी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के अंदर, ठीक है। टोटल सेफ विक्रम साकेरा और गुज, थोड़ा यूनिक जाना है, अमजद और भुयान आपके पास में ज़्यादा बेस्ट है, और ज़्यादा रिस्क उठाना है फिर आप लोग चौहान या फिर मसूद जैसे प्लेयर को थोड़ा सा प्रेफर कर सकते हो अपनी टीम में, ठीक है। अब चॉइस आपकी, आप लोग किसको कैप्टन वाइस कैप्टन करोगे, टोटल सेफ जाओगे या फिर भाई एक सेफ एक ट्रंप लेके चलोगे, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। सारी चीज़ें मैंने समझा दी। नॉर्मली यहाँ से अभी भी रोबसन या फिर विशालप्पू या फिर गेवाला में से किसी को भी ड्रॉप करके आप लोग यहाँ से कोपे के साथ में एज ए यूनिक जा सकते हो, अभी भी कोई दिक्कत नहीं है। ये सिर्फ एक डेमो टीम है भाई, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इस टीम में माइनर एक दो चेंज मैं कर सकता हूँ टॉस के अकॉर्डिंग, तो जो भी मैं चेंज करूँगा Telegram Channel पर आपको अपडेट किया जाएगा। कमेंट सेक्शन में लिंक है दोस्तों, जल्दी जाइए और टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ कि भाई वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा, पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोज़ आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म ज़रूर करेगी।